अगर आपके D9 चार्ट यानी Navamsha चार्ट में 8th house में अगर Ketu स्थित हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। देखिए, पिछले वीडियो में जहां हमने डिस्कस किया था सातवें भाव में अगर आपका Navamsha चार्ट में Ketu हो तो क्या-क्या रिजल्ट रह सकते हैं, इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं आठवें भाव की। तो आठवें भाव में जब भी Ketu स्थित होता है तो आप कभी भी अपनी लाइफ में कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि आपकी लाइफ कब चेंज होगी, आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन कब आएगी, आपकी लाइफ में उतार चढ़ाव कब आएगा। अब Ketu आठवें भाव में है तो जो कुछ भी आपकी लाइफ में चल रहा है उसको सिर्फ और सिर्फ आप ही समझ सकते हैं, चाहे वो रिलेशनशिप को लेकर चल रहा है, चाहे वो आपको आपके करियर के मामले में, चाहे आपके किसी जॉइंटली किसी के साथ काम कर रहे हो उस मामले में, या फिर आपके बिजनेस में। तो ऐसी कंडीशन में लाइफ में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा झेलने पड़ते हैं, स्वास्थ्य को लेकर बहुत सारी कठिनाइयाँ झेलनी पड़ती हैं। साथ साथ में जातक खुद के लिए और दूसरों के लिए हमेशा एक बहुत ज़्यादा मिस्ट्री सा बना रहता है। Ketu अगर आपके आठवें भाव में है तो ज़्यादातर ये आपको उन चीज़ों को सीखने के लिए प्रेरित करेगा जो हर किसी के बस की बात नहीं है। तो आठवें भाव का जो Ketu है ये अक्सर आपको ऐसी फीलिंग देगा कि आपको बहुत ज़्यादा चाहत होगी उन विषयों को सीखने की जो वास्तव में हर किसी के समझ में नहीं आ सकते। इस प्रकार से आपका जो प्रोफेशन है वो भी कुछ इसी प्रकार का हो सकता है जहाँ पर आपकी फीलिंग्स को या आपके काम करने का तरीके को ज़्यादातर लोग नहीं समझते, लेकिन आपका अपनी मैरिड लाइफ में रिलेशनशिप को लेकर क्या कुछ चल रहा है इसको सिर्फ और सिर्फ आप ही समझ सकते हैं या फिर आपका पार्टनर समझ सकता है। अगर Ketu आठवें भाव में है Navamsha चार्ट में तो ऐसे जातक अक्सर दहेज की मांग कर सकते हैं शादी के बाद भी, और शादी से तो पहले ये वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन शादी के बाद कभी-कभी अपने जीवन साथी को बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं ऐसे लोग, तो ये आपको ज़रूर देखने को मिलेगा ज़्यादातर चार्ट में। इसी प्रकार से Ketu का यहाँ होना हमेशा आपके आर्थिक स्थिति, आपके मानसिक स्वास्थ्य या आपके ओवरऑल जो लाइफ का स्टेटस है उसमें कोई ना कोई बदलाव लाता ही रहेगा। कभी भी आपकी लाइफ है वो स्टेबल नहीं रहने वाली। इसी प्रकार से यहाँ Ketu का स्थित होना आपको कोई बहुत मिस्टीरियस फील्ड में जाने के लिए प्रेरित करेगा, आपको बहुत ही मिस्टीरियस तरीके से काम करने के लिए प्रेरित करेगा। पर ये Ketu आपको बहुत ही हाई इंट्यूशन पावर देगा, आपका सिक्स सेंस बहुत ही स्ट्रांगली डेवलप करेगा। साथ साथ में एक समय बाद आप अपने जीवन साथी के साथ बहुत ज़्यादा डिटेचमेंट भी फील करने लग जाएंगे। इसके अलावा आप हमेशा अपने जीवन साथी से किसी ना किसी मामले में शिकायत करते ही रहेंगे, कभी फाइनेंस को लेकर, कभी करियर को लेकर या कभी अपने स्वास्थ्य को लेकर। तो ये सारी जो चीज़ें हैं आपको हैंडल करनी पड़ सकती हैं, ये सारे के सारे कार्य आपको हैंडल करने पड़ सकते हैं। आपका मन बहुत ज़्यादा परेशान रहेगा, आप फिजिकली या मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होने की वजह से Ketu 8th house में होते हुए बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाएंगे कभी-कभी।
Ketu अगर आपका अर्थ में है Navamsha में तो आपको मेडिटेशन करना, योगा करना ये बहुत ही ज़रूरी है। और ऐसे जातकों को अक्सर उन फील्ड में भी काम करते देखा जा सकता है जो काफ़ी ज़्यादा मिस्टिक हैं। इसके साथ साथ आप योगा से रिलेटेड काम कर सकते हो, पामिस्ट्री कर सकते हो, टैरो कार्ड रीडिंग कर सकते हो, एस्ट्रोलॉजी या रिसर्च वर्क कर सकते हो। ये आपके लिए एज ए कैरियर काफ़ी अच्छा रहेगा अगर आपका Ketu 8th House में। इसके साथ साथ आपको उस पर्टिकुलर साइन को भी देखना बहुत ज़रूरी रहेगा। अगर यहाँ Ketu 8 नंबर राशि यानी स्कॉर्पियो में है या फिर एरीज में है या फिर 12 नंबर साइन यानी मीन राशि में है तो ये स्वास्थ्य को लेकर काफ़ी ज़्यादा आपको परेशान करेगा कभी-कभी। इसके साथ ही साथ अगर आपका Ketu आठवें भाव में 8 नंबर साइन के साथ या 12 नंबर साइन के साथ हो या फिर 4 नंबर साइन यानी कर्क राशि में हो तो आपको काफ़ी मिस्टीरियस बनाता है। इसके साथ साथ आपकी जो फीलिंग्स होती हैं उनको सिर्फ और सिर्फ आप ही समझ सकते हो। तो आपकी फीलिंग्स किसी भी रिश्ते को लेकर हो सकती हैं, आपके, आपका जो भावनात्मक लगाव है वो अपने जीवन साथी से या किसी अदर से भी हो सकता है। पर यहाँ हमेशा मैरिड लाइफ को लेकर कुछ ना कुछ डर बना रहेगा, जैसे कि आपकी मैरिड लाइफ को आप हैंडल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, आपका जीवन साथी से अच्छा रिश्ता रहेगा या नहीं रहेगा, जीवन साथी आपको सपोर्ट करेगा या नहीं करेगा, ये सारी चिंताएं आपको बनी हुई रहेंगी। ये बहुत ज़्यादा बेचैनी आपके अंदर डेवलप करेंगी। इसके साथ साथ आपको उस पर्टिकुलर ग्रह को भी देखना पड़ेगा जो कोई ग्रह Ketu के साथ स्थित हो आपके 8th House में, उसके अकॉर्डिंग भी आपको विचार करना पड़ेगा। पर आप ये देखें कि यहाँ Ketu कौन से साइन में है, जिस भी साइन में Ketu होगा उसी के अकॉर्डिंग यहाँ Ketu बिहेव करेगा। तो यहाँ पे ऐसा जातक है वो अपनी लाइफ के बारे में किसी को भी बताना नहीं चाहता, अपने बहुत सारे मैटर रिलेशनशिप है चाहे करियर है उसको लेकर बहुत ही एक मिस्ट्री सी बनाए रखता है दूसरों के सामने। और हमेशा ऐसे जातकों के बारे में जानने के लिए दूसरे लोग बहुत ज़्यादा उत्सुक होते हैं कि वे अपने करियर में क्या कर रहे हैं, अपनी लाइफ को लेकर कैसी सोच रखते हैं, फ्यूचर प्लानिंग उनकी क्या है। पर सिर्फ और सिर्फ आप ही अपने जीवन साथी और अपने करियर को या अपनी लाइफ को समझने वाले हो सकते हैं। तो Ketu अर्थ वाले हमेशा एक मिस्ट्री रहेंगे दूसरे लोगों के लिए, इवन वो अपने पार्टनर के लिए भी कभी-कभी बहुत बड़ी मिस्ट्री बन जाते हैं। तो ये कुछ परिणाम रहेंगे जब भी आपका Navamsha चार्ट में Ketu 8th House में स्थित होगा।